आज के इस वीडियो में हम डिसकस करने वाले हैं डायरिया के बारे में सबसे पहले ये देखते हैं कि डायरिया या मुशन के होने के क्या कारण है तो देखिए ये हैं उसके Cause, Viral Cause ये हैं viral cause वाइरस की वज़से भी डायरिया हो सकता है यह बैक्टिरियल कोज, बैक्टिरिया की वज़े से भी डारिया हो सकता है, या प्रोटोजोवल कॉज, उसकी वज़े से भी डारिया हो सकता है, या एंटिवायोटिक की साइड इफर्ट की वज़े से भी डारिया हो सकता है, जिसे दूद नहीं पचता, उसकी वज़े से भी भी डाइरिया हो सकता है बहुत सारे कारण हो सकते हैं डाइरिया की अगर किसी पेशेंट को डाइरिया हुआ है उसको वाइरल कॉस हो तो उस केस में उसे कोई भी एंटिवायोटिक नहीं दी जाती है इस वाइरल कॉस की वज़े से डाइरिया हुआ हो तो वह अपने आप ही ठ दिया जाएगा ताकि dehydration से बचा जा सके औरस तो कंपल सरी है डाइरिया लूज मोसन के केस में औरस dehydration से बचाएगा चाहे डाइरिया किसी भी वज़ा से हुआ हो जो भी electrolytes, water, minerals का loss हुआ है बोडी से उसे maintain करेगा औरस तो औरस को continue पिलाना है अगर bacteria या protozoa की वज़े से डाइरिया है तो उस condition में antibiotic का यूज किया जाता है अब इसका treatment देखते हैं कि डाइरिया को कैसे ठीक करें सबसे पहला जो drug है वो है लोपेरा माईडी यह एक anti-motility drug है anti-motility का मतलब होता है anti-means कम करना motility means movement मतलब movement को कम करना तो यह किसकी movement को कम करेगी मतलब intestine की movement को कम करेगी यह जो intestine है इसके अंदर movement होता रहता है ताकि जो food है intestine में वो और आगे बढ़ता रहे अब ये जो intestine है इसकी movement हो रही है अब जिस भी patient को diarrhea है उस patient को अगर loperamide दी तो loperamide जो कि एक antimotility drug है मतलब ये intestine की movement को कम कर देती है जिसकी वज़ा से ये जो food है जो आगे बढ़ रहा था movement की वज़े से अब loperamide ने इसकी movement को कम कर दिया है अब ये धीरे धीरे आगे बढ़ेगा अब intestine को time मिल गया है कि ये जो food है जो धीरे धीरे आगे जा रहा था इसमें से जो भी water, mineral, electrolytes हैं इनको absorb करने का time मिल गया है मतलब loperamide intestine की motility को कम कर दिया है जिसकी वज़े से intestine को time मिल गया है absorption का तो ये water, electrolytes, mineral को absorb करके blood के अंदर डाल देगी और loose motion ये diarrhea में watery fluid आता है अगर ये absorb करके blood के अंदर भीज देगी तो जो diarrhea वो नहीं होगा जो digestive food है वो stool में convert होगा वो watery नहीं आएगा नॉर्मल stool पास होगा तो इस तरीके से loperamide diarrhea को ठीक करती है अब इस tablet के dose उसकी बात करें तो जो भी बच्चे 6 साल से नीचे हैं उन्हें ये use नहीं करना है और 6 से 12 साल के बीच में कोई बच्चा है तो उसकी dose है 2 mg 2 times a day 12 साल से उपर के लिए है 4 mg दिया जाएगा 2 times a day अब next जो drug है वो है enteroquinol ये tablet एक anti-amoebic class से बिलॉंग करती है ये अलग-अलग amoebic infection है उससे treat करने के लिए ये medication यूज की जाती है शॉल्ट है क्वीनी ordochlor 250 mg तो intestinal amoebic की condition में या warm infection होते हैं जिसकी वज़े से diarrhea जैसे condition हो जाती है तो उसको ठीक करता है ये travelers diarrhea, amoebic dysentery मतलब पेट में मरोड के साथ जो stool होती है उसके साथ mucus आना और साथ में nausea, vomiting जैसे condition होना तो सभी को ये medication treat करती है और इसके dose की बात करें तो एक tablet 2-3 times a day is enough to treat infection in adult, don't use in children अब देखते हैं ये enteroquinol काम कैसे करता है ये जो tropozoids या parasites होते है उनका जो growth cycle होता है उनके उपर सबसे ज़्यादा ये असर करता है जो parasites या tropozoids जो develop होते हैं उनको ये directly kill कर देता है जिससे आगे जाके वो cyst formation ना कर पाए और cyst नहीं बनेगा तो आगे उनकी multiplication नहीं होगी जिससे आपका infection ठीक हो जाता है और जिस भी व्यक्ति को diarrhea के साथ blood आ रहा हो या diarrhea के साथ fever हो अगर दोनों में से कोई भी condition हो तो ऐसा हो सकता है कि उसकी body के अंदर bacteria या protozoa का infection है जिसकी वज़से diarrhea हुआ है इन दोनों में से कोई भी condition हो तो उस condition को treat करने के लिए हमें antibiotic की ज़रात पड़ती है या फिर bacteria protozoa दोनों का infection हो सकता है दोनों का infection हो तो उसे mixed infection कहते हैं उसके लिए medicine यूस की जाती है और फ्लोक्जाजीन प्लस और निडाजोल या नौट फ्लोक्जाजीन प्लस टी निडाजोल जो की अलग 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 brand name से available है मार्केट में इन दोनों medicine में से कोई एक दवा लेनी है या फिर और फ्लोक्जाजीन और निडाजोल के साथ एंट्रोकिनल टैबलेट भी ले सकते हैं जो की बहुत ही असरकारक दवा है